Okay, then welcome to the next lecture. और आज है हमारा autocad Civil Architecture और Interior का टेंथ लेक्चर। आज दसवां लेक्चर हम लोग लेने जा रहे हैं। और आज के लेक्चर में जो पिछले टाइम पिछले लेक्चर में हमारा छूट गया था कमांड्स, कुछ कमांड्स के बारे में आज हम लोग डिस्कस करेंगे। हमने line, polyline, circle, arc, rectangle, polygon ले लिया था। अब जाके आज हम लोग इलिप्स के बारे में जानकारी लेंगे, यानी सेंटर इलिप्स, एक्सिस एंड और एलिप्टिकल आर्क। फिर जाके आप हैचिंग, ग्रेडियंट, बाउंड्री ये सब भी देखेंगे। तो आज का लेक्चर बेहद इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हम हैचिंग, सुपर हैचिंग, ग्रेडियंट ये सारी चीज़ें, फिर बाउंड्री देखेंगे, वो भी पूरे डिटेल्स में। तो अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलिए, सपोज मैंने एक यहाँ पे रेक्टेंगल ले लिया है, या सॉरी, पहले तो मैं इलिप्स ले लेता हूँ। ये देखिए, we can start from here. Ellipse लिया मैंने और इलिप्स में जाने के बाद आपको बोलेगा, एक मैसेज देगा, स्पेसिफाई सेंटर ऑफ इलिप्स। तो हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अब देखिए, ऑर्थो हमारा ऑफ होने की वजह से ये किधर भी जा रहा है, तो हम क्या करेंगे, ऑर्थो को ऑन करेंगे ताकि ये स्ट्रेट हो जाए। ये सेंटर से लिया गया है तो आपको पता ही होगा कि बाबा इलिप्स में क्या होता है, एक मेजर एक्सिस होता है, एक माइनर एक्सिस होता है। तो मेजर एक्सिस कहते किसको हैं, तो यहाँ से यहाँ तक का मेजर एक्सिस हो गया, यानी हमारा सेंटर से यहाँ तक का हमारा मेजर एक्सिस होता है और ये हमारा माइनर एक्सिस होता है, ठीक है। ये सर्कल जैसा बिल्कुल भी नहीं होता है, सर्कल में चारों तरफ का डिस्टेंस बिल्कुल बराबर होता है, बट इलिप्स में क्या है, एक तरफ का ज़्यादा और एक तरफ का कम होता है। ये हम पे डिपेंड करता है कि हमें कितना चाहिए। आई बात समझ में? तो आप इस तरह से भी ले सकते हैं। देखिए इसको लेते कैसे हैं। सबसे पहली बात ये लीजिए सेंटर, सेंटर पे क्लिक किया। अब पूछेगा आपको मेजर एक्सिस कितना चाहिए। मैं सपोज चार ले लेता हूँ, इंटर कर दिया। फिर ये पूछ रहा है माइनर एक्सिस, सपोज मैंने दो ले लिया और इंटर कर दिया। और इस तरह से चार बाय दो का हमारा इलिप्स बन चुका है। और यहाँ से आप देखते हो, ये देख लो चार हो गया और ये हमारा दो है, ठीक है। अब दूसरा जो टाइप है यहाँ पर देखिएगा, ये रहा एक्सिस एंड, यानी डायरेक्टली ये जो टॉप है यहाँ से देखो टोटल, मतलब ये जो लेता है ये टोटल यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस लेता है, ठीक है। और फिर यहाँ सेंटर से शायद लेगा, देखते हैं हम। ये टोटल मैंने छः का ले लिया और इंटर। देखो तो यहाँ पे आपको एक डॉटेड डॉटेड लाइंस भी दिखाता है ताकि हम लोगों को समझ में आए, इससे हमें पता चल जाता है। सपोज मैं यहाँ से वन पॉइंट फाइव ले लेता हूँ और इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, टोटल डिस्टेंस ले लिया हमने चार आ गया। फिर क्या है ये हमारा 1.5, आई एम सॉरी, हाँ यहाँ फिर से लेता हूँ ज़रा, यहाँ से 1.5 का। सो इस तरह से दोनों इलिप्स हम लोग ले चुके हैं। अब इलिप्टिकल आर्क जो है हमारे लिए बेहद ज़रूरी है, आप लेते हो, ये लिया, यहाँ पे आप चाहो तो सेंटर पे क्लिक कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। लिया, फिर यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब जाइए यहाँ पे 3 ले लीजिए और 3 के बाद पूछेगा रोटेशन चाहिए क्या हमें, तो बिल्कुल भी अभी नहीं चाहिए हमें, तो मैं यहीं पे क्लिक कर देता हूँ, है ना। और बाद में आप जाके चेक कर सकते हो। 1 सेकेंड, अभी एंगल डालना है, ज़ीरो टू सेवेंटी यहाँ से लिया और ये देख लो कैसा आ रहा है। सो फिर से देखते हैं इसको, ये लिया एलिप्टिकल आर्क, सेंटर पे लिया, यहाँ पे क्लिक करो, है ना, ये देखो 3 लिया, इंटर किया। अब यहाँ पे एंगल पूछ रहा है, 0 से हम स्टार्ट कर सकते हैं, क्लिक करो, ये देखो यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो, यहाँ से भी स्टार्ट कर सकते हो। यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये देखो 90 हो गया, 180 हो गया, 270 हो गया, इस तरह से आप कर सकते हो, you know. तो इस तरह से आप इलिप्स ले सकते हो। और मैं यहाँ पे अगर क्लिक करता हूँ तो इसको यहाँ पे आप लेन देन का इस्तेमाल करके इसका साइज़ बढ़ा सकते हैं। थोड़ा सा ऑर्थो मैं ऑफ कर देता हूँ, तो ये देख लो हम इसको बढ़ा सकते हैं। यहाँ से लेन देन में जाके हम इसका कम भी कर सकते हैं, you know you can see, ये कम कर सकते हैं, ठीक है। एक बार फिर से ज़रा देख लेते हैं। तो ये है हमारा इलिप्टिकल आर्क, ये लिया सेंटर, सेंटर में जाने के बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, कहीं पर भी आप क्लिक कर सकते हो, ये देख लो ऐसा आ गया। एंड then यहाँ से हम ऐसा कर सकते हैं, देख लो कहीं से भी आप ले सकते हो, ठीक है। और ऑर्थो हमारा ऑफ था इसलिए ये ऐसा आया है टेढ़ा टेढ़ा, ठीक है। तो चलते हैं, एलिप्स में ज़्यादा कुछ नहीं था। अब ज़रा हम बात कर लेते हैं हैचिंग की। याद रखिए हैचिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो हमने दिखाया है ये देख लो, ये सब भी हैचिंग कहलाता है, बट ये बेसिक हैचिंग है। आ, उस दिन मैंने ऐसे बता दिया था, बट अभी जो है पूरे डिटेल्स में हमें जानना है, एक एक ऑप्शंस को जानना है। तो हैचिंग को थोड़ा गौर से देखिएगा। हैचिंग भी बताने वाला हूँ, फिर सुपर हैचिंग भी बताने वाला हूँ, थोड़ा लंबा जाएगा और इम्पॉर्टेंट भी है, तो थोड़ा सा दिमाग खोल के पढ़िएगा, ठीक है। तो चलते हैं अभी हैचिंग की तरफ हम लोग जाएंगे। और हैचिंग में जाने से पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले एक रेक्टेंगल ले लिया और चलो भैया मैं एक सर्कल ले लिया, ऐसा मैंने दो ले लिए प्रोफाइल। अब यहाँ पे जाने के बाद ये देखिए हमारा हैचिंग है और इसका शॉर्टकट है एच इंटर। आप इस पर क्लिक कीजिए और क्लिक करने के बाद you can see here, यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हो, ये रीजन पे क्लिक कर सकते हो, ये हो गया हमारा। और इस पे भी आप क्लिक कर सकते हो, ये हो गया हमारा, दोनों हो गए, इंटर कर दो। इस तरह से हमारा आ चुका है, ये देख लीजिए, ठीक है। एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका क्या है जी, मैं यहाँ से हैचिंग में जाता हूँ। हैच में जाने के बाद आप ज़रा इस पे गौर कीजिएगा, यहाँ पे ये देख लो क्या लिखा हुआ इधर, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है ना। तो सेलेक्ट ऑब्जेक्ट से भी आप सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि मैंने क्या किया, यहाँ पिक पॉइंट वाला पहले ऑन था। पिक पॉइंट का मतलब होता है आप किसी भी क्लोज्ड बाउंड्री के अंदर में क्लिक कर सकते हो, इसके अंदर भी क्लिक कर सकते हो, इस तरह से हमारा हैचिंग आ जाएगा। और सेलेक्ट का मतलब क्या होता है ज़रा देखिएगा। मैंने लिया हैच, इसको मैंने सेलेक्ट पे क्लिक किया, या तो फिर यहाँ से भी कर सकते हो सेलेक्ट का ऑप्शन। मैंने इसको सेलेक्ट किया तो ये आ गया, इसको सेलेक्ट किया तो ये आ गया और इंटर कर दो। तो इस तरह से आप हैचिंग ले सकते हैं दो तरीके से। अब इसमें क्या-क्या ऑप्शंस हैं उसके बारे में जानेंगे। मैंने सपोज हैच लिया यहाँ से, अभी सेलेक्ट नहीं चाहिए, अभी पिक पॉइंट लेता हूँ। यहाँ पे क्लिक किया, फिर यहाँ पे क्लिक किया। अब देखिए ये ऑप्शन पे ज़रा गौर करेंगे। इस ऑप्शन पे हमारा क्या होता है, पैटर्न के टाइप होते हैं। पैटर्न के टाइप यानी अगर आप इसको खोलते हो, देख लीजिए हमारे पास कितने टाइप के पैटर्न्स हैं, दिख रहा है। तो यहाँ पे आप चाहें सॉलिड चाहते हो सॉलिड ले लो, है ना, और एन सी थर्टी वन चाहते हो एन सी थर्टी वन ले लो, एन सी थर्टी टू चाहते हो ऐसा ले लो। और यहाँ से हम चाहें तो कलर्स वगैरह चेंज कर सकते हैं, यहाँ से चाहें बैकग्राउंड चेंज कर सकते हैं, या तो फिर some other colours we can add here. यहाँ से आप दूसरा कलर ले लो, रेड ले लो, व्हाटएवर, है ना, और इंटर कर देंगे, हो जाएगा। इस तरह से आप हैचिंग को बदल सकते हो। फिर से मैंने इस पर क्लिक किया, क्लिक करने के बाद देखिएगा यहाँ पे आप इसके स्केल को बढ़ा सकते हो। दिख रहा है स्केल बढ़ रहा है ना हमारा, बड़ा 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 यहाँ से आप कर सकते हैं, छोटा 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 यहाँ से भी कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे टाइप्स हैं, आप ऐसे भी ले सकते हो, आप ऐसे भी ले सकते हो, ऐसा ऐसा मैनी टाइप्स ऑफ हैचिंग यहाँ पर है, ठीक है। आप यहाँ से ग्रेवल भी ले सकते हो, दिख रहा है ये ग्रेवल भी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से हम ग्रेवल भी ले सकते हैं। फिर से मैंने सेलेक्ट किया, फिर यहाँ पर जाता हूँ। यहाँ पर जाने के बाद बाकी का ये सब तो कर ही सकते हैं हम लोग, ठीक है। आप ऐसे भी ले सकते हो। कलर जो है थोड़ा सा मैं अलग कर देता हूँ, यू कैन सी, ताकि हमें आराम से दिखे। ये देख लो हमारा आ चुका है। अब इसमें देखिएगा मैंने एक साथ दोनों ही शेप में लिया है, रेक्टेंगल को भी मैंने फिल कर दिया है और सर्कल को भी मैंने फिल कर दिया है। मैंने इसको सेलेक्ट किया, मैं चाहता हूँ इसका अलग हो जाए, इसका अलग हो जाए। तो देखिएगा इस पे जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे हैचिंग पे, यहाँ पर इस ऑप्शन पे ज़रा गौर कीजिएगा, ये बेहद ज़रूरी ऑप्शन है। और यहाँ पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, इसको बोलते हैं सेपरेट हैच। सेपरेट हैच पे क्लिक कर दीजिएगा तो ये अलग हो जाएगा हमारा और ये अलग हो जाएगा हमारा। आप इस पे क्लिक करके क्या कर सकते हो, इसके पैटर्न को बदल सकते हो, इसके पैटर्न को अलग ले सकते हो। ये देख लीजिए हमारा इसका पैटर्न अलग हो गया, इसका पैटर्न अलग हो गया।
फिर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और इसको सेलेक्ट करता हूँ, यहाँ से ऑप्शन में जाता हूँ। ऑप्शन में जाने के बाद यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी हमारा सेपरेट हो चुका है। आई बात समझ में? अब बात कर लेते हैं और क्या क्या है भैया। मैं अंडू करता हूँ थोड़ा सा, या तो रहने देते। इसको सेलेक्ट किया मैंने, सेलेक्ट करने के बाद देखिएगा यहाँ पर भी बहुत सारे टाइप्स हैं। अगर आप ग्रेडियंट लेते हो तो ग्रेडियंट, यूज़र डिफाइंड अभी हमारे पास नहीं है, मैं अभी थोड़ी देर में बताने वाला हूँ यूज़र डिफाइंड कैसे बनाते हैं। सो फिर यहाँ पे सॉलिड है, ग्रेडियंट है, है ना, तो ये सब अभी हम नहीं चाहते हैं। यहाँ पे ये सब दिया हुआ है, ठीक है, तो इसका आप इस्तेमाल कीजिए, है ना। ये तो अलग हो गया और ये हमारा अलग है, आप इस पे भी अलग ले सकते हो, you know, इस तरह से अलग ले सकते हो। ब्रिक्स का लेना है ब्रिक्स ले सकते हो। इसका स्केल थोड़ा कम कर देता हूँ, यहाँ से मैं इसका स्केल कम कर देता हूँ। It's very simple, you know, आप इसका डिडक्ट करते जाइए, पॉइंट वन कर देता हूँ मैं इस तरह से। ये देखो हमारा आ गया है। आप इंटर कर सकते हो या तो फिर स्किप कर सकते हो। इस तरह से आप हैचिंग को ले सकते हैं। अब उसमें बहुत सारे टाइप हैं सर जी, देखिए कैसे होता है। इसको डिलीट और इसको दोनों को डिलीट कर देता हूँ। H is the shortcut for hatching ले लेता हूँ, है ना। इसको सेलेक्ट किया और इसको भी सेलेक्ट किया। अब ज़रा देखिएगा सर, यहाँ पे हमारा एंगल है, आप इसका एंगल बदल सकते हो, you know, ये देख लो कितना है, ये देख लो एंगल आप चेंज कर सकते हैं, किसी भी डिग्री में आप रख लो, नो प्रॉब्लम। अगर बाय डिफ़ॉल्ट एन सी 31 लेते हो तो ये जो शेप है हमारा 45 डिग्री ही रहता है, मतलब 0 डिग्री कंसीडर करता है। अगर मैं यहाँ पर 45 डालता हूँ तो 45 ले लो, सीधा आ जाएगा। फिर अगर मैं 90 डालता हूँ तो ये लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो जाएगा, यू कैन सी हियर. आई बात समझ में? ओके, अब देखिएगा और क्या-क्या होता है इसमें। सो मैंने इसको सेलेक्ट किया, सेट ओरिजिन, सेट ओरिजिन को हम बाद में देखेंगे, पहले एसोसिएटिव को ऑन कर दिया हमने। अब एसोसिएटिव है ना, लेने का मतलब क्या होता है, इसको सेलेक्ट किया, ये एसोसिएटिव या तो सेट ओरिजिन लिया है ना। ये क्या हो गया भैया, इसको सेलेक्ट करो, इसको मैं ऑफ कर देता हूँ थोड़ा सा, सेलेक्ट किया मैंने। देखिएगा एसोसिएटिव हमारा, इसका मतलब ये होता है, आप देखिए इसको बढ़ाएंगे ना, ये देखो ऑटोमेटिक हम, I am सॉरी, ये रहा हमारा सर्कल और इसका साइज मैं बढ़ाता हूँ, you know, ये देखिएगा ये क्या हो गया, मेरा हैचिंग का अभी बढ़ा नहीं, बराबर है ना। सर्कल का तो बढ़ गया भैया, लेकिन ये सर्कल को मैं छोटा किया तो सर्कल सिर्फ छोटा हुआ है, उसके साथ में हमारा हैचिंग भी छोटा होना चाहिए था लेकिन नहीं हुआ। अब इसके लिए क्या फंडा है वो ज़रा सा गौर से देखो। मैं इन दोनों को डिलीट करता हूँ, फिर मैं हैचिंग में जाता हूँ, इसको सेलेक्ट किया और इसको सेलेक्ट किया और साथ में ये हमारा ऑन है, बराबर है क्या, इसको ऑन ही रहने देते हैं और इंटर करता हूँ। अब देखिएगा अगर मैं इसको पकड़ता हूँ और सर्कल को थोड़ा बड़ा करता हूँ तो सर्कल के साथ में हमारा हैचिंग भी बड़ा हो रहा है। फिर मैं सर्कल को छोटा करूँगा तो सर्कल के साथ में हमारा हैचिंग भी छोटा हो रहा है। तो ये फ़ायदा होता है एसोसिएटिव, एसोसिएटिव बटन को ऑन रखने का फ़ायदा है ये। आई बात समझ में? एसोसिएटिव बटन को अगर मैं ऑफ कर देता हूँ तो देखिएगा मैं सर्कल को सेलेक्ट किया, यहाँ पे मैं बड़ा करता हूँ तो देखो सर्कल के साथ में हमारा हैचिंग नहीं बढ़ा। और वही काम अगर मैं एसोसिएटिव ऑन करता हूँ, ये ऑन है हमारा, तो सर्कल को सेलेक्ट करके आप छोटा करेंगे तो हैचिंग भी छोटा होगा और बड़ा भी होगा। आई बात समझ में? तो इस तरह से एसोसिएटिव की ज़रूरत आपको पड़ सकती है, तो बस आपको क्लिक कर देना है, है ना, उस पर ऑन हो जाएगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन रहता है, लेकिन अगर ना रहे तो आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इससे होता ये है कि बाबा आप जब भी शेप बड़ा छोटा करते हो इसके साथ हमारा ये भी बड़ा छोटा होता है। और अगर मैं एसोसिएटिव को यहाँ पर ऑफ कर दिया और फिर से मैं इस रेक्टेंगल को पकड़ता हूँ और इसको मैं साइज़ थोड़ा सा बड़ा करता हूँ तो ये देखो रेक्टेंगल के साथ में हमारा हैचिंग नहीं बड़ा हुआ। इसके पीछे एक रीज़न यही है कि एसोसिएटिव बटन आपका ऑफ है। फिर से आपको क्या करना पड़ेगा भैया, आपको फिर से हैचिंग को पकड़ के ऐसा करना होगा, तो डबल काम हो जाता है। तो इससे अच्छा ये है कि आप एसोसिएटिव बटन को ऑन रखिए। वो ये बटन है बाय डिफ़ॉल्ट अभी तो ऑफ हो गया है, आप अंडू कर सकते हो, है ना, तो ये ऑन रहेगा, ठीक है। अब देखिएगा सर जी ये है एनोटेटिव। अब एनोटेटिव अगर ऑन करते हैं, एनोटेटिव ऑन किया मैंने, तो इसका जो स्केल है ना वो आप यहाँ से भी बड़ा कर सकते हो। ये देख रहे हो नीचे, नीचे वाला पोर्शन पे ज़रा सा गौर कीजिएगा, ये वाला ऑप्शन है। यहाँ पे रेशियो है वन रेशियो वन का है, लेकिन अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो बहुत सारे वन रेशियो टू कर सकते हो। ये बहुत छोटा हो गया क्या? है, बहुत छोटा हो गया लगता है। चलो भैया मैं यहाँ पे तीन का ले लेता हूँ। उप्स, गलती हो गई थोड़ी सी, वन सेकेंड है। मैं यहाँ पे क्लिक किया, ये एनोटेटिव हमारा ऑन है। यहाँ से मैं क्या करता हूँ वन रेशियो फाइव करता हूँ। लगता है बहुत छोटा हो गया ये, थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ, you know. मैं यहाँ से पकड़ के ऐसा कुछ कर दिया है ना, और यहाँ से मैं एक सर्कल भी ले लेता हूँ। मैंने लिया हैचिंग, सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किया, और इस पे जाने के बाद एनोटेटिव को ऑन किया, और यहाँ से पकड़ के मैं देखता हूँ दस गुना क्या हो रहा है यार, तीन चार व्हाट, पॉइंट वन का लेके देखता हूँ। उप्स, दस गुना बड़ा, मतलब बहुत बड़ा हो गया ये, लगता है बहुत बड़ा हो गया है। ये कौन सा हो गया, एंगल ले लो, इसमें लगता है पॉइंट वन नहीं टू का, अच्छा ठीक है, थ्री का, तो थ्री का है। यहाँ पे मैं टू रेशियो वन का करके देखता हूँ, वो you can see two ratio one ले लेता हूँ, ये रहा मेरा। उप्स, ये नहीं आ रहा है, अच्छा ठीक है, मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा, डोंट वरी। तो ये हमारा हो चुका है। अब देखते हैं थोड़ा सा, ये लिया मैंने रेक्टेंगल और इसमें मैं लेता हूँ डिफरेंट टाइप का हैचिंग। जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया, कौन सा ले लूँ, कौन सा ले लूँ, सपोज मैंने ये वाला ले लिया, ठीक है, ये ऐसा कुछ ले लिया। इसका स्केल मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, दो का ले लेता हूँ, ठीक है, इस तरह से ले लिया। अभी देखिएगा ये यहाँ पे हैचिंग में जाने के बाद ना, ये देखो एक मैच प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन है, आप देख रहे हो मैच प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन है। तो यहाँ पे इसका भी ऐसा करना है, तो आप यहाँ पे क्लिक करो और इस पे जाके सेलेक्ट करो, ये देखो कैसा हो गया, इसके जैसा हो गया, ठीक है। और फिर से मैं क्या करता हूँ, पहले अगर इसको सेलेक्ट किया तो ये पैटर्न इस पे अप्लाई होने वाला है, मैच प्रॉपर्टी, और इसको मैंने अप्लाई कर दिया, तो देखो इन सब में हो गया। तो जैसे एम ए करते थे ना हम लोग, एम ए, एम ए से भी आप कर सकते हो, एम ए इंटर, और इसको मैंने सेलेक्ट किया, फिर इस पर अप्लाई किया। तो वही काम यहाँ पर है मैच प्रॉपर्टी का। अब ज़रा देखिएगा गौर से, मैं फिर से लेके बताता हूँ। पहले इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर यहाँ से मैच प्रॉपर्टी में जाइए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए, तो इसकी जो प्रॉपर्टी है इस पर अप्लाई हो गई, ठीक है। आई बात समझ में? ओके, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ, E is the shortcut for erase, और इंटर कर दो। अब एक दो चीज़ें और भी देख लेनी चाहिए। सपोज कर लो हमारे पास एक सर्कल ऐसा है और यहाँ से एक और ऐसा ले लेता हूँ मैं सर्कल, ठीक है। यहाँ पे तीन ले लिया है मैंने और यहाँ पर एक और छोटा रेक्टेंगल भी ले लेता हूँ, ठीक है। अभी गौर से देखिएगा क्योंकि थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मैं इसको क्या करता हूँ, एम फोर मूव कर लेता हूँ, इसका सेंटर दिख रहा है ना, तो और इसके सेंटर में मैं रख देता हूँ, सर्कल के सेंटर में। ये हमारा सर्कल का सेंटर है। चलिए इस तरह अगर हमें लेना है, अब हैचिंग का इस्तेमाल मैं करने जा रहा हूँ। ये रहा हैच, मैंने इसको सेलेक्ट किया, इसका टाइप मैं बदल देता हूँ थोड़ा। ये लिया एन सी थर्टी वन, बहुत ज़्यादा दिख रहा है बड़ा, तो आप क्या कीजिए इसकी साइज़ को और थोड़ा बड़ा कीजिए ताकि हम आसानी से देख पाएँ। और यहाँ पे जो है येलो कलर कर दीजिए ताकि हम आसानी से देख पाएँ, ठीक है। अब देखिएगा इतना तो मैंने ले लिया है। अब ज़रा सा ऑप्शंस में जाके दो चार ऑप्शंस को देखेंगे हम लोग। ये देख लो, तीन चार तीन ऑप्शंस है ना हमारे पास। इस लिस्ट को ज़रा गौर से देखिएगा क्योंकि मैं हर चीज़ डिटेल्स में बताने वाला हूँ, इसलिए हम हर काम डिटेल में करेंगे। आई बात समझ में? ताकि हमारे जैसा कोई ना हो, ओके, चाहे वो कहीं से भी सीखे, हम बेहतर हों उनसे। हम भी मेहनत करेंगे, आप भी मेहनत कीजिए, दोनों मिलकर अच्छा सीखेंगे और अच्छा सिखाएंगे, ठीक है। हम्म, क्योंकि आप डिजिटल कैड के स्टूडेंट हैं, माइक्रो कैड के स्टूडेंट हैं, ठीक है, तो इसलिए आपको बेहतर होना पड़ेगा, ठीक है। हम्म। अब ज़रा सा इन सारे ऑप्शंस के बारे में गौर कीजिएगा। अब क्या है इस सारे ऑप्शन का मतलब, देखिए मैंने हैचिंग लिया, ऑप्शंस में गया और यहाँ पे नॉर्मल आइलैंड डिटेक्शन, क्या हो गया ये नॉर्मल आइलैंड डिटेक्शन में क्या हुआ, फर्क पता चला? इसमें आया, एक छोड़ दिया, फिर इसमें आया, फिर दूसरा छोड़ दिया। तो इस तरह से अल्टरनेटिवली हैचिंग आती है, एक इसमें आया, इसमें नहीं आया, इसमें आया, इसमें नहीं आया। अब दूसरा देखते हैं, इसको सेलेक्ट किया, फिर से ऑप्शंस में गया, फिर से यहाँ पर जाता हूँ, आउटर आइलैंड डिटेक्शन, क्या हो गया, सिर्फ बाहर के बाहर आया, ओके, इसके अंदर नहीं आया। सेलेक्ट कीजिए, फिर से जाता हूँ, तीसरे वाले में जाता हूँ, इग्नोर आइलैंड डिटेक्शन, मतलब ये जो है ये समझ लो कि बीचों बीच में है तो आइलैंड इसको वो बोल रहा है, तो ये पूरा पूरा ले लेता है, है ना, ये सब कुछ भी नहीं। तो कई बार हम लोग एलिवेशन में, प्लानिंग में, जैसे कि पिछले ड्राइंग में पूरा आ गया था ना, पूरा ड्राइंग में फिल आ रहा था, हैचिंग आ रहा था, तो उस टाइम पे यही ऑप्शन हमारा ऑन था। आई बात समझ में? फिर मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, ऑप्शंस में जाता हूँ, यहाँ पे जाने के बाद नॉर्मल आइलैंड में पहले क्या होता है, ऐसा होता है अल्टरनेटिवली फिल, और फिर से जाऊँगा मैं इसमें, ये देख लो, फिर अगर आप ये लेते हो तो पूरा फिल हो गया, और फिर से यहाँ पर जाऊँगा फिर से सिर्फ आउटो आउटर लेगा, तो ज़्यादातर ऑप्शन में यही रहता है बाय डिफ़ॉल्ट। हम्म, आई बात समझ में? तो ये जो चीज़ें हैं वो बेहद ज़रूरी हैं और आपको काम आने वाला है। अभी मैं इसको एडवांस मॉडलिंग बताने वाला हूँ, इसका क्या है सो आ, जो भी छोट छोटी मोटी चीज़ें छूट जाएंगी वो मैं टिप्स एंड ट्रिक्स का पांच लेक्चर रखा है मैंने, फाइव लेक्चर, वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा, कोर्स के लास्ट में। टिप्स टिप्स एंड ट्रिक्स का फाइव लेक्चर्स है, कम से कम दस घंटे का होगा, है ना। तो वो मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें और टिप्स एंड ट्रिक्स उसमें भी डिस्कस किया जाएगा, बहुत सारी चीज़ें। तो ये हो गया हमारा।
अब बाकी का तो इसमें कुछ बचा नहीं। हाँ, एक है हमारा ट्रांसपेरेंसी, ये देखो ट्रांसपेरेंट हो रहा है, ये देख लो, ये देख लो हमारा ट्रांसपेरेंसी आ रही है। आई बात समझ में? ये देख लो, ठीक है। तो ये हमारा हैचिंग हुआ। अब बात करते हैं ज़रा सा सुपर हैचिंग की। तो चलते हैं सुपर हैचिंग की तरफ। अब सुपर हैचिंग का मतलब क्या होता है ज़रा सा गौर से देखिएगा। सपोज आपको इनमें से कुछ भी नहीं चाहिए, इनमें से ये जो पैटर्न दिया हुआ है उसमें से कुछ भी पैटर्न नहीं चाहिए। हम लोगों को क्या चाहिए, कुछ इमेज चाहिए, जैसे कि वुडन फ्लोर हो गया, टाइल फ्लोर हो गया। तो वैसे जगहों पर हम कैसे लेंगे भाई, हमें स्टाइलिश बनाना है, इंटीरियर का काम करना है, interior kitchen, interior hall, bedroom सब कुछ रहेगा ना। हुँ? तो अब हमें थोड़ा सा स्टाइलिश यानी सुपर हैचिंग की तरफ जाना होगा। ये हमने हैचिंग तो देख लिया है, अब हम सुपर हैचिंग की तरफ जाते हैं। तो सुपर हैचिंग जो होता है वो हमारा इसमें होता है एक्सप्रेस टूल में। ज़रा गौर कीजिएगा, इसको मैं एक्सप्रेस टूल को ऑन करता हूँ और एक्सप्रेस टूल में देखिएगा हमारे पास ये एक और है ड्रॉ, ड्रॉ का ऑप्शन दिया हुआ इधर, और उसमें देखिए यहाँ पर सुपर हैच आ रहा है, आ रहा है कि नहीं सुपर हैच। तो इस पे हम लोगों को क्लिक करना है और क्लिक, क्लिक करने के बाद ज़रा गौर कीजिएगा आपके सामने ऐसा डायलॉग बॉक्स आएगा और ऐसा डायलॉग बॉक्स आने के बाद हमें क्या करना है, पहले तो गूगल से इस तरह का टेक्सचर डाउनलोड कर लेना है। देख लो मैंने क्या डाला है गूगल में, टेक फ्लोर टेक्सचर, ठीक है। वुडन ले सकते हो, आपको और भी चाहिए ग्रे कलर में है तो ग्रे कलर में भी ले सकते हो, आप जो भी पैटर्न चाहते हैं। तो यहाँ से क्या कीजिए, सपोज ये वाला लेना है, आप इसको खोलिए, यहाँ पे राइट क्लिक कीजिए और सेव इमेज एज कीजिए और ये हमारा सेव हो जाएगा। अब देख लीजिए मैंने कहाँ रखा है, डेस्कटॉप में इमेज का फोल्डर है, उसमें मैंने चार पांच इस तरह का टेक्सचर डाउनलोड करके रख लिया है, ठीक है। आ, क्योंकि ये स्टाइलिश दिखाने के लिए हमें वो ज़रूरी लगने वाला है। ओके, तो मैं सुपर हैच का इस्तेमाल जो है इस plan में करने जा रहा हूँ। देखिएगा कैसे वो काम करता है। So go to express tool और एक्सप्रेस टूल में जाने के बाद हमें जाना है सुपर हैच में। सुपर हैच में जाने के बाद हमें क्या करना है, आ, इमेज में जाना है और इमेज में जाने के बाद जो भी आपको लेना है ले लीजिए। यहाँ पे क्लिक करके थोड़ा सा ये देख लो, या तो ये वाला ले लेता हूँ या तो ये भी ले लिया मैंने। चलो इसको डबल क्लिक किया और यहाँ से मैंने ओके किया। अब ओके करने के बाद हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पे क्लिक कर देना है। स्केल वगैरह कुछ भी नहीं करना है। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से नहीं लेना बिल्कुल भी, ये देखो बड़ा छोटा हो जाएगा, ये हमें नहीं लेना है। इस इधर जाके डायरेक्ट आपको इंटर कर देना है। अब इंटर करने के बाद ये देखो छोटा सा आया हुआ है ना, no problem, is the placement of this image acceptable, yes. अभी बोल रहा है स्पेसिफाई एन ऑप्शन, यहाँ पे स्पेसिफाई एन ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक कर देना है। ये देखिए इतना रीजन हमारा स्पेसिफाई हो गया। और यहाँ पे जाने के बाद आप चाहो तो एडवांस ऑप्शन में खोल के देख सकते हो, हमें कुछ भी नहीं करना है, है ना, तो हमें कुछ भी नहीं करना है। अरे यार एग्जिट हो गया, फिर से लेके देखता हूँ, सॉरी, मैं यहाँ से ये ले लेता हूँ, यहाँ से ओके किया। अब ओके करने के बाद यहाँ पे क्लिक करता हूँ, आप छोटा भी कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। इंटर करूँगा, यहाँ से यस करूँगा, यहाँ पे क्लिक करूँगा और इंटर करूँगा। ये देख लीजिए आपके घर में इस तरह का फ्लोरिंग आ चुका है। ये देखो एक तरह का टेक्सचर आ गया है। फिर से लेता हूँ भाई इमेज, इमेज के बाद चलो ये लेके देखता हूँ मैं। ओपन किया, ओके किया, यहाँ पे हम लोगों को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, इतना बड़ा ठीक रहेगा हमारा या इतना बड़ा ठीक है। आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद यस कीजिए, यस करने के बाद यहाँ पे क्लिक कीजिए, क्लिक करने के बाद फिर से इंटर कीजिए। तो इस तरह से आपका टोटल आ जाएगा। और ये लिखा हुआ था इसलिए लिखा हुआ भी आएगा, यानी आपका जैसा इमेज रहेगा वैसा ही आने वाला है। अब ज़रा सा इसमें मैं अप्लाई करके देखता हूँ, थोड़ा सा मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ। इस एरिया में मैं पूरा लेने वाला हूँ, देखिए कैसे लेना है। सो मैं फिर से क्या करता हूँ, सुपर हैच लिया, इमेज, और मैं यहाँ से ऐसा लेता हूँ या तो ऐसा लिया, ऐसा ले लेता हूँ, ओ यहाँ से ओके। फिर देखेंगे ये हमारा ठीक ठाक ही लग रहा है, है ना, इतना बड़ा ठीक रहेगा। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, ये देखो ठीक है, और यहाँ से मैं यस करता हूँ। फिर मैं देखो टोटल, ये जो टोटल एरिया है ना इसमें फिल होने वाला है, इसको सेलेक्ट करो। ये देखो टोटल एरिया हमारा सेलेक्ट हो चुका है। अब इंटर कर दो। अब देखिए ये हमारा कैसा आया है। सो डिवाइड हो जाता है ये, है ना, इसी तरह से, क्योंकि ये है तो इमेज ही है ना, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, एक इमेज को भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। और बड़ा करके लेते हो तो भी आएगा। अगर आप इसको पूरा पूरा बड़ा करना चाहते हैं तो देखिएगा फिर से मैं एकदम लेके दिखाता हूँ। ये लिया, फिर से सुपर हैच लेता हूँ मैं इमेज, और इमेज में जाने के बाद इसको ले लिया और ओपन किया, यस किया, है ना। इसको सेलेक्ट करूँगा, थोड़ा सा मैं इसको इतना बड़ा करके ले लेता हूँ, यहाँ तक क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, यस करना है। यस करने के बाद आपको इस एरिया को सेलेक्ट करना है और इंटर कर देना है। तो देखिए इस तरह से ये आता है, ठीक है। और इससे अच्छा नहीं आता क्योंकि ये इमेज है और इमेज के टुकड़े वाइज ये ऐसा करके लेता है, ठीक है। अब ज़रा एक और चीज़ मैं बताने वाला हूँ। मैंने अभी आप लोगों को ब्लॉक बनाना नहीं बताया है, लेकिन थोड़ा सा डेमो देख लीजिएगा कि अपने मन पसंद का, अपने मन पसंद का आप टाइलिंग कैसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे ब्लॉक का है, मैं थोड़ा सा क्या करता हूँ, एक डेमो देख लो थोड़ा सा। मैं रेक्टेंगल लेता हूँ, रेक्टेंगल में क्या किया, मैंने लिया चैम्फर, और चैम्फर लेता हूँ मैं कितने पे कितने का, zero point two five enter, zero point two five enter, और यहाँ पे क्लिक किया। और क्लिक करने के बाद देख लीजिएगा मैं यहाँ पे point five tab point five ऐसा कुछ ले लिया। अरे यार ये तो ऐसे ही आ गया, सॉरी सॉरी वन का ले लेता हूँ। फिर मैं रेक्टेंगल लिया, चैम्फर 0.25 इंटर 0.25 इंटर, यहाँ पे क्लिक करूँगा और वन मीटर टैब वन मीटर का मैंने ऐसा कुछ ले लिया। ये दिख रहा है आपको, ये मेरा एक छोटा सा आ, ऐसा है, सपोज कर लो इस शेप का हमारा टाइल होने वाला है। और मैं इसमें क्या करता हूँ, थोड़ा सा हैचिंग ले लेता हूँ और हैचिंग में जाने के बाद हमें क्या करना है, सॉलिड में लेना है और सॉलिड में मैं ऐसा ले लेता हूँ, ठीक है। ये दिख रहा है आपको, एक ऐसा मैंने ले लिया। अब मैं इसको क्या करता हूँ, ब्लॉक में कन्वर्ट करता हूँ। आपको अभी नहीं पता है लेकिन थोड़ा सा देख लो, मैं उसको डिटेल में बताने वाला हूँ, लेकिन क्योंकि अभी सुपर हैच को थोड़ा सा हम लोग देख रहे हैं इसलिए मैं उसको बता रहा हूँ आपको। आई बात समझ में? तो मैं क्या करता हूँ, ब्लॉक में उसको कन्वर्ट करता हूँ। तो ये देखिए हमारा ब्लॉक का सेक्शन है, आपको यहाँ पे क्रिएट में जाना है, माई टाइल कर दो इधर, माई टाइल, माई टाइल नाम से मैंने इसको सेव किया है। अब मैं क्या करता हूँ, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट में मैंने इसको सबको सेलेक्ट किया और इंटर किया। फिर जाके पिक पॉइंट को ले लो। पिक पॉइंट में जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से मैं थोड़ा ट्रैक करता हूँ, यहाँ से मैं ट्रैक करता हूँ, ये देखो यहाँ पे ले लेना आपको, क्लिक कर दिया। ये देख लो हमारा, मेरा अपना बनाया हुआ टाइल आ गया है और मैं ओके कर देता हूँ। कन्वर्ट टू ब्लॉक है, डिलीट का भी ऑप्शन है, अगर आप इसको रखना है तो रखिए, नहीं तो ओके कर दीजिए। ये हमारा ब्लॉक में कन्वर्ट हो चुका है, इसको रहने देते हैं। अब मैं क्या करता हूँ जी, इस जो ये हमारा किचन है या बेडरूम है, अभी जैसा मैंने टाइल बनाया है वैसा टाइल अभी इधर आएगा। सबसे पहले तो हमें क्या करना है, एक्सप्रेस टूल में जाना है, सुपर हैच ले लेना है, यहाँ से ब्लॉक लेना है। ब्लॉक लेने के बाद आपको ओके करना है और यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ऐसा ऐसा आ रहा है, आपको कुछ भी नहीं करना है, इंटर करना है, एक बार और इंटर करना है और ज़ीरो डिग्री में ही रखना है, तो ज़ीरो इंटर कर दो। अब देखिए क्या बोल रहा है, is the placement of this block acceptable, तो यहाँ पर यस है और नो है। अगर यस करना है तो वाई और इंटर, ठीक है। अभी बोल रहा है स्पेसिफाई ब्लॉक, तो ब्लॉक का क्या है कितना, यहाँ पर आप क्लिक मत कीजिए, है ना, रहने दो। यहाँ से पकड़ के मैं यहाँ पर जाता हूँ, ये हमारा ब्लॉक हो गया है, है ना, इंटर कर देता हूँ और इधर जाके मैं क्लिक कर दिया और एक बार और इंटर कर दिया, ये देख लो कैसा आ गया सो। और इसी तरीके से मैं यहाँ पर इस्तेमाल करने जा रहा हूँ, देखिए कैसा है सो। ये रहा सुपर हैच, फिर लेता हूँ ब्लॉक, फिर लिया मैंने ओके, फिर यहाँ पर किया क्लिक, फिर यहाँ से किया इंटर, एक बार और इंटर, एक बार और इंटर। उसके बाद यहाँ पर डालना है वाई और इंटर। फिर यहाँ पर बोल रहा है स्पेसिफाई ब्लॉक, यानी ब्लॉक आपका कितना बड़ा है, तो यहाँ से यहाँ तक का आपका ब्लॉक है। उसके बाद आपको इंटर कर देना है, ठीक। उसके बाद यहाँ पर इस एरिया में आपको क्लिक कर देना है और इंटर कर देना है। और इस तरह से देख लो हमारे पूरे रूम में फिल हो गया है। अगर आप थोड़ा छोटा करते हो, यानी इसका साइज़ थोड़ा छोटा करते हो तो भी चलेगा, नहीं तो मैं इसका साइज़ और छोटा करके ले लेता हूँ। चलो मैं स्केल जो लेता हूँ छोटा करके लेता हूँ, ये लिया, यहाँ पर क्लिक करो, स्केल जो है 0.5 करो और इंटर करो, है ना। ये देखो छोटा आया थोड़ा सा, और यहाँ से 0 डिग्री ले लो। फिर यहाँ पे आपको क्या करना है, यस और इंटर करना है। फिर जाके आपको ब्लॉक डिफाइन करना है यहाँ से यहाँ तक, उसके बाद इंटर कर देना है। फिर इस एरिया को क्लिक करना है और एक बार और इंटर कर देना है। देख लो इस तरह से हमने इसको फिल कर दिया है। देख लो कई बार ऐसा होता है बाबा हमें बेडरूम में ऐसा दिखाना है, हॉल में ऐसा दिखाना है, तो अब देखो इस, इसको भी मैं वैसा ही लेता हूँ, मैंने लिया। चलो इस जगह पर मैं दूसरा कुछ बनाता हूँ। दूसरे में क्या है, इलिप्स ले लूँ क्या? चलो इलिप्स ले लेता हूँ मैं। एक इलिप्स लिया छोटा सा, you know ortho को ऑन कर दो ताकि ऐसा आ गया। और इस पे मैं क्या करता हूँ, थोड़ा हैचिंग ले लेता हूँ और हैचिंग का कलर जो है वो थोड़ा दूसरा ले लेता हूँ, मतलब मैंने ऐसा कुछ ले लिया, ये रहा। मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, यहाँ से क्रिएट में जाऊँगा। पहले हमें इसको ब्लॉक में कन्वर्ट करना पड़ेगा। क्रिएट में जाओ, माई टाइल टू ले लो, माई टाइल टू इसका नाम है, याद रखिएगा। ओके, गलती हो गई थोड़ी सी, यहाँ से हमें सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करना पड़ेगा और ये रहा पिक पॉइंट। पिक पॉइंट में क्या कर सकते हैं हम लोग, यहाँ से इसको ट्रैक करूँगा, फिर मैं यहाँ से इसको ट्रैक करूँगा, दोनों का मिल के आ जाएगा हमारा। नहीं हुआ, ये देखो आ गया, ये हमारा पिक पॉइंट रहेगा। इसको क्लिक कर देता हूँ, ये देखिए हमारा आ चुका है नाम में माई टाइल्स टू, ठीक है, ओके। ये देखो हमारा ब्लॉक में कन्वर्ट हो चुका है। अब देखते हैं, एक्सप्रेस टूल में जाता हूँ, सुपर हैचिंग लिया, ब्लॉक में गया, माई टाइल्स टू ऑटोमेटिकली आ गया है और यहाँ से ओके कर दो। अब ओके करने के बाद ज़रा गौर से देखिएगा, मैं इसको यहाँ पर अप्लाई करने जा रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक कर दो। स्केल वगैरह कुछ भी नहीं करना है, या तो पॉइंट फाइव रखना है तो पॉइंट फाइव कर दो और इंटर कर दो, फिर एक बार और इंटर कर दो, ज़ीरो डिग्री रखना है, इसको भी आप इंटर कर दो। ये देख लो ऐसा आ चुका है। अब is the placement of this block acceptable, Y press करके इंटर कर देना है। और उसके बाद हमें क्या करना है, स्पेसिफाई ब्लॉक, यानी ब्लॉक आपका कितना बड़ा होना चाहिए, तो यहाँ पे क्लिक करो और फिर यहाँ पे जाके क्लिक कर दो। ओके, उसके बाद फिर से आपको इंटर कर देना है। उसके बाद जितना एरिया में आपको ये टाइल चाहिए उसको क्लिक करना है। ये देखो टोटल एरिया फिल हो जाएगा और एक बार और इंटर कर देना है। Are you sure you want to do this? Yes. और देखिए हमारा उसमें पूरी तरह से फिल होने वाला है, क्योंकि वो छोटा है इसलिए थोड़ा टाइम लग सकता है, लेकिन वो आएगा। ये देखो आया क्या आपका टाइल। तो इस तरह से हम लोग अपने मन चाहे मन चाहे टाइल्स अपने घर में फिल कर सकते हैं। आई बात समझ में? ये देख लो। अच्छा, मैं यहाँ पर फिलेट अगर ले लेता हूँ, जैसे कि मैंने क्या किया, इस रेक्टेंगल के जगह मतलब चैम्फर के जगह पर फिलेट ले लेता हूँ, तो क्या होगा, ये रहा मेरा फिलेट, सॉरी रेक्टेंगल, ये लिया मैंने फिलेट, फिलेट लेता हूँ ज़ीरो पॉइंट थ्री का, इंटर कर दिया और यहाँ पे क्लिक करूँगा, ये देख लो वन टैब वन मीटर का ले लेता हूँ। इस तरह से मैंने एक लिया है, बराबर। अभी मैं क्या करता हूँ, इसको पहले इधर अप्लाई करके देखता हूँ। मैं इस पर क्या करता हूँ, कैसा ग्रेडियंट लेता हूँ, एक ग्रेडियंट लूँगा मैं। ग्रेडियंट में मैं क्या करता हूँ, ये देख लो, और इधर से मैं डार्क ले लेता हूँ। इस तरह का मैंने एक टाइल बनाया। मैं इसको भी ब्लॉक में कन्वर्ट करूँगा। सबसे पहले इसको सेलेक्ट कीजिए, ब्लॉक में जाके क्रिएट कीजिए और क्रिएट में जाने के बाद माई टाइल थ्री कर देता हूँ और यहाँ से सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पे क्लिक कीजिए, इसको सेलेक्ट कीजिए, इंटर कीजिए। फिर पिक पॉइंट, पिक पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट होता है रखने के लिए। ये देखो यहाँ पे रख देता हूँ मैं, फिर इसको आप ओके कर दीजिए। ये हमारा कन्वर्ट हो चुका है। अभी इसमें मैं इस टाइल को फिल करना चाहता हूँ। Express tool, super hatch, block में जाइए, देखो माई टाइल थ्री आ चुका है, ओके कर दीजिए। यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और इसका स्केल बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, इंटर कर देना है। फिर से एक बार और इंटर कर दीजिए, फिर से एक बार और इंटर कर दीजिए। अब यहाँ पर is the placement of this block acceptable, तो वाई इंटर, बराबर। अब बोल रहा है ब्लॉक स्पेसिफाई कीजिए, तो यहाँ से यहाँ तक हमारा ब्लॉक का साइज होगा। अब जाके क्या करना है, इंटर करना है। फिर आपको जितना एरिया में चाहिए उतना क्लिक करो और इंटर कर दो। ये देख लीजिए आपके सामने एक और टाइलिंग आ चुका है, ठीक है, आई बात समझ में। तो इस तरह से करके हम अपने मनपसंद का हैचिंग कर सकते हैं और इसीलिए इसको बोलते हैं सुपर हैच। फिर से लेता हूँ इमेज, ये लिया, ओके किया, यहाँ पे क्लिक करो, स्केल फैक्टर जो भी है इतना बड़ा करके मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ से आपको यस पे क्लिक कर देना है। उसके बाद क्या बोल रहा है, स्पेसिफाई ऑप्शन, यहाँ पे क्लिक करो, ये देखो आ चुका है, इंटर कर दो। इंटर करने के बाद देख लो ये इस तरह से हमारा फ्लोरिंग आता है, ठीक है। एंड ये इमेज अपने हिसाब से ले लेगा, ठीक है, एचडी में रहेगा तो एचडी में आएगा, नहीं तो आपके हिसाब से आएगा। तो ज़्यादातर मैं अपने हिसाब से, जैसे एक टाइल का साइज़ कितना होता है जी, एक टाइल का कभी 10 इंच बाय 10 इंच का होता है, 15 इंच बाय 15 इंच का होता है, 18 इंच का भी होता है, बराबर है क्या। अब ज़रा सा ग्रेडियंट देख लो, रुक जाओ एक मिनट, हाँ। बस हमें ग्रेडियंट ही देखना है आज, उसके बाद हम लोग बाद में देखेंगे। ग्रेडियंट का मतलब क्या है, बिल्कुल आसान है भाई, आप ले सकते हैं यहाँ से। देखिए यहाँ पे ग्रेडियंट है, ग्रेडियंट में जाने के बाद आप देख लो यहाँ से इस तरह के ग्रेडियंट ले सकते हैं आप। देखो यहाँ से पैटर्न भी चाहते हो तो पैटर्न ले लो, सॉलिड चाहते हो सॉलिड ले लो, ग्रेडियंट चाहते हो ग्रेडियंट ले लो। और यहाँ से we are free to use any colour, आप इसको एंगल में शिफ्ट कर सकते हो और यहाँ से आप उसके पैटर्न को भी बदल सकते हो, किस तरह का पैटर्न चाहिए, साइड में चाहिए, बाहर चाहिए, अंदर चाहिए, नीचे चाहिए, ऊपर चाहिए, तो इस तरह का कुछ पैटर्न है बाकी का। और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है, है ना, देख रहे हो इस तरह से हम लोग कर सकते हैं। और यहाँ से आप अलग कलर्स भी ले सकते हैं, है ना, इस तरह से आप करके, वेरी सिंपल you know, ठीक है। तो इस तरह से ग्रेडियंट होता है। कई बार हम लोग ग्लासेस वगैरह का इस्तेमाल करने, ग्लासेस वगैरह में दिखाते हैं, तो वो हमारे लिए रहेगा, ठीक है। अब ज़रा मैं क्या करता हूँ, आज के लिए इतना ही रखता हूँ, है ना। बाउंड्री भी बताता हूँ, कल बताता हूँ बाउंड्री, और ये सब कल बताता हूँ, फिनिश करता हूँ, क्योंकि क्या है डिटेल्स में देखने के लिए थोड़ा वक्त की ज़रूरत पड़ती है बस, है ना। तो यहाँ पर आज जो है मैंने हैचिंग, सुपर हैचिंग, इलिप्स और ग्रेडियंट बताया, ठीक है। तो चार चीज़ें आज हम लोगों ने डिस्कस किया है और ये बेहद ज़रूरी था क्योंकि हर जगह पर हमें इस तरह की ज़रूरत पड़ती है, ठीक। तो आज हमने क्या-क्या देख लिया है, आज हमने इलिप्स देखा, टाइप्स ऑफ इलिप्स देखा, ग्रेडियंट देखा, हैचिंग देखा और सुपर हैचिंग देखा। सुपर हैचिंग में याद रखिएगा ये दोनों बेहद ज़रूरी हैं, इमेज वाला टाइप और ब्लॉक वाला टाइप, ठीक है। Okay, bye bye, good day, take care, thank you for joining Digital CAD, thank you for this session, bye bye, good day.